दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें जिससे के आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सपा सकें समय समय पर हमारी दुनिया में कुछ रहसे में और अजरच भरी घटनाएं घटी रहती है ऐसी ही एक घटना तुनेशिया के रेगिस्तान में घटी जब वीरान पड़े रेगिस्तान में रातों रात एक विशाल जील का निर्मान हो गया स्थानिय लोगों ने इस जील को लेक दगावसा का नाम दिया है जील के बनने का कारण अभी सपष्ट नहीं हो पाया है हाला कि विग्यानिकों का मानना है कि ये भुकम्पी प्रक्रिया है किसी गड़बडी या उतल पुतल के चलते जमीन के नीचे का पानी सतह पर आ गया है बाकी पूरी हकीकत तो जाच के बाद ही सामने आएगी स्थानिय प्रशासन ने लोगों को इस जील के पानी को ना इस्तवाल करने की चैतावनी दी है अधिकारियों ने स्थानिय लोगों को अगाह किया है कि इस जील का पानी जहरीला और सेहत के लिए हानी कारत हो सकता है क्योंकि शुरुआद में जब पानी निकला तो नीले रंग का था और बाग में ये गहरे हरे रंग में बदल गया हाला कि प्रशासन की चेतावनी के बाग भी लोग इसके नजदी जाते हैं वो यहां की चलचलाती कर्मी में जील का मज़ा लेने से खुद को रोख नहीं पाते हैं स्थानिय प्रशासन के मताबिक एक हेक्टेर से जादा की दूरी में फैली इस जील का आकार दस लाग क्यूबिक मीटर हो सकता है वहीं इसकी गहराई दस से अठारा मीटर तक हो सकती है यह जील तुनीशिया के गाफसा शहर में मौजूद है यहां पर देश की सबसे बड़ी माइनिंग इंडस्ट्री है और गाफसा शहर फॉस्वेट माइन्स का सबसे बड़ा ठिकाना है रिगिस्तान में इस तरह जमीन से पानी निकलने की ये इकलौती घटना नहीं है सदियों से जियोलोजिकल परिवर्टन के कारण ऐसे चमतकार रिगिस्तान में होते आए है इस परक्रिया में कुछ जियोलोजिकल गतीविधियों के कारण जमीन की कहराईयों में पानी सदय पर आकर एकठा हो जाता है और ऐसे में ये एक तालाब का रूप ले लेता है ऐसे तालाब जियोलोजिक भाशा में गुल्टा कहलाते हैं इनकी सबसे बड़ी विशेश्टा ये है कि ये कभी सूकते नहीं है ऐसा ही एक गुल्टा विश्व के सबसे बड़े रेगिस्तान सहारा में स्थित है जो कि गुल्टा दी आर्ची के नाम से प्रसिद है यहां पर हर रोस रास्ते से गुजरने वाले उंटों के काफिले पानी पीने और आराम करने आते हैं एक और बड़े आश्चरिय की बात ये है कि इस सुदूर वीराने में सिद इस गुल्टा में नील मगरमच भी रहते हैं जो कि नील क्रोकोडाइल के आखरी बचे हुए कुछ चुनिंदा ठिकानों में से एक हैं ये क्रोकोडाइल इसमें रहने वाली मचलियों को खाकर और मचलियां शैवालों को खाकर जिन्दा रहती हैं गुल्टा के प्लेटूस पर मत काल में बनी रॉक पेंटिंग भी पाई जाती है ये इस बात का जीता जाकता प्रमान है कि ये गुल्टा कितनी सदियों पुराना है वैसे तो ये गुल्टा सहरा रेगिस्तान के सदूर वीरान इलाके में स्थित है इसलिए विग्यानिकों के इलावा यहां पर जाने की कोई नहीं सोचता पर कभी कबार कुछ शौकिया टूरिस्ट भी यहां पर आ जाते है यहां पर जाने के लिए रेगिस्तान में चलने वाली स्पेशल जीब से सफर करना पड़ता है चार दिन के सफर के बाद आप इस इलाके के करीब पहुंच सकते हैं आगे के कुछ घंटों का सफर आपको पैदल ही पूरा करना पड़ता है इस तरह चार दिन काड़ी और कुछ घंटों पैदल सफर करके आप सहारा रेगिस्तान में स्थित इस नखली स्थान में पहुंच सकते हैं हमारी राय यही है कि यदि आप भी यहाँ पर आना चाहते हैं तो यहाँ पर आने से पहले आप डिसकवरी चैनल पर आने वाले प्रॉग्राम मैन वर्सेस वाइल के कुछ एपिसोड जरूर देख लें ताकि अगर आप यहाँ समाने परिस्तितियों में फच जाएं तो आप अपनी सहायता स्वैम कर सकते हैं दोस्तों, आप मेरे इंस्टाग्राम आकाउंट पर मुझे फॉलो कर सकते हैं जहां पर आप मुझे परसनली मैसिज भी कर सकते हैं आप अपने विचार हमें कॉमेंट्स के माधियम से जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेर जरूर करें हम जल्द ही आप से अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे तब तक के लिए इजासत दीजिए